असलाम अलेकूं नाजरीन आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं दही की लसी वह भी रूफजा के साल क्योंकि रमजान आने वाले हैं इसलिए मैं आपके लिए लसी बनाओं वह भी बहुत मज़ेदार इसमें इस्तमाल होगा एक टेबल स्पून चीनी दो चुटकी नमक नमक जा अब इसमें डालेंगे हम टू टेबल स्पून रूफजा अब हम इससे बनाएंगे एक मिनटी नाजरीन अभी हमारी लसी तयार है रूफजा के साथ आप इसे सहरी में भी इस्तमाल कर सकते हैं और इफतार में अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और लाइक हो